गुड बॉर्णिंग एब्रीबडी आज का अमारा टॉपिक है होमन बोडी गिलांट यानि देखिए जो मानव सरीट की गिरंथियां होती है उनको किस नाम से जानते हैं वह कहां पर लोकेटेड होती है उनकी थुरू किस हार्मोन का सीक्रेशन होता है उनकी बारे में आज इन पार्ट होती है एक तो होता है अगर मस्तिक दूसरा होता है मद मस्तिक और तीसरा होता है पस्च मस्तिक यानि पोस्टीर पार्ट तो देखिए यह मनुस की ब्रेंड में प्रिजेंट होती है आगे आप लोग बताएंगे चित्त के तुरू किस तरीके से प्रिजेंट हो इसे कहा जाता है सुपर माश्टर गिलांड काफिवर पूछते हैं सुपर माश्टर गिलांड किसे कहते हैं तो हाइपो थैलेमस को कहा जाता है और देखिए इसे क्या कहा जाता है इसे कहा जाता है ताप मापी गिलांड किसे कहते हैं तो हाइपो थैलेमस गिलांड को कहा जात मस्तिक किस पार्ट में प्रिजंट होती है। इस इसे किस नाम से और जानते है। इसे biological clock gland के नाम से भी जानती हैं, इसे हिंदी में का जाता है, जैबे खड़ी, जैबे खड़ी gland के नाम से भी जाना जाता है, यह important है, यह पूचा गया था, और यह एक प्रकास से small endocrine gland होती है, यानि सबसे छोटी अंता सिराबी ग्रंथी होती है, pineal body gland, तो देखिए, जो pineal body gland होती है, यह इसे एक हार्मोन secreted होता है, जिसे कहते हैं, इस विलिटोनिन हार्मोन, तो इसे एक प्रकास से darkness' हार्मोन केहते हैं या एक प्रकास से backup हार्मोन भी कह सकते हो, या night हार्मोन भी इसे कहते हैं, मिले टॉनिन हार्मॉन को आगे आप लोगों को पूरी बताईए गिलांड के वारे में बित फिगर की अगर आप लोगों ने वीडियो नहीं देखिए तो आप लोगों को स्कल लिंक मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में वहां से चेक कीजिए तो देखिए यह कहां पर लोकेटिड होती है यह मनुसकी ब्रेंड में लोकेटिड होती है इंपोर्टेंट है चौती है पिट्यूट्री गिलांड जो की मोस्ट इंपोर्टेंट है आपनों को बित फिगर की बता चुके है तो देखिए जो पिट्यूट्री गिलांड होती है वो एक प्रकासे पी ला हम से जानते हैं काफिवार कुस्ते किसी तो पी guard को कल गाता है यह भी प्रकास मुत ग्रयंड ग्रेंड होती है है सबसे छोटी होती है पिनेहल बाड़ी ग्राइग उससे थोड़ी बडियोति पाप पिट्युट्री-ग्लांड ए समौल-एंड szwar anal जिसे कहते हैं somatotrophic hormone, एक था एड्रीणो-corticotrophic hormone, और तीसरा था oxytocin hormone, जिसे एक प्रकासे birth hormone यालाव hormone भी कहते हैं, चोथे नमबर पता prolactin hormone, जो क्या करता है दूद की मातरा को बनाया रखता है, और पाचमा था gonadotrophic hormone, तो यह important है, नेश्ट है देखिये, नेश्ट है thay यह प्रकास प्रिजेंट होती है चैश्ट में प्रिजेंट होती है तो देखे जो थायमस्किलांड होती है इससे एक हर्मॉन सीक्रेटिट होता है जिसे कहते है थायमोसिन हार्मॉन थाइमोसिन हार्मोन, मतलब इससे सीक्रेटेट होता है, यह क्या करता है, यह जो T-Lymposide की कोसिकाएं होती है, यह उनको क्या करता है, मैच्चुर कर देता है, एक तो होती है T-Lymposide, एक होती है B-Lymposide, यह जो कोसिकाएं होती है, यह क्या कर देता है, उनको मैच्चुर कर जिस को लेंने में help करतांप। जैसे जैसे एज भढ़ती बढ़ते चाहती डैसे जैसे एज भढ़ेएगी वैसे वैसे यह जो thymus gland होगी वो क्या हो जाएगी छोटी होती जाएगी इसका आकार कैसा हो जाएगा इसमोल हो जाएगा यह पहले तो बड़ी होती है जैसे जैसे है ओबरेज होती जाती है वैसे वैसे thymus gland का आकार छोटा हो जाता है नेश्ट है थाइरोड gland जिसको हिंदी तो देखे थाइरोड गिलांड कहां प्रिजेंट होती है यह प्रिकासि गले में प्रिजेंट होती है यह का जाए गले में सांस की नली से जुड़ी होती है तो देखे थाइरोड गिलांड होती है इससे एक हार्मोन सीक्रेट होता जिसे कहते है थाइरोकसिन हार्मोन तो इसमें क्या होता है इसमें काफी यह पूछते है आयोडीन की कमी से कौन सा रोग हो जाता है आयोडीन की कमी से रोग हो जाता है घेंगा रोग उत्पन हो जाता है तो देखे थाइरॉक्सिन हार्मॉन क्या करता है ये प्रकास से रेगुलेशन में बर करता है रेगुलेट करता है यानि जो भी मेटावॉलिक रियक्षन होती है मेटावॉलिक रियक्षन क्या होती है जैसे हुआ रेस्पाइरेशन और क्या हुआ एक्सक्रीशन रिप्रोडक् होती है ये उनको रेगुलेट कर देता है थाइरॉक्सिन हार्मोन इंपटेंड हार्मोन है नैच capitalism ए हिंदी में कह सा जाता है परअबटू गिलांड तो ये कहा प्रिजेंट ये थाइरोड गिलान्य के ठीक नीचे इस्तित होती है, जो देके थाइरोड गिलान्य वो एचाकार की होती है और कैसी होती है एक प्रकासे बटरफलाई like होती है आगे आपनों को bit figure की बता चुके हैं, आप लोग playlist पिंचेक करके देख सकते हो तो परा-thyroid gland होती है ये भी एक प्रकास से एाचाकार की होती हैं अटारीके से होती है एाचाकर की और कहां present होती है थाइरोड ग्लाड के नीचे स्तित होती है और जो पेरा थायरोड गिलांड होती है इससे एक हार्मोन सेक्रेट होता है जिसे कहते है पेरा थायरोकसिन हार्मोन और एक होता है केलसी टोनिन हार्मोन एक होता है मिनरेलो कौर्टिको ट्रॉफिक हार्मोन जो क्या करता है जो मिनरल होते है यह उनको रेगुलेट कर देता है नेश्ट है पैंक्रियास गिलांड जिसे एक प्रकास से मिक्ष्ट गिलांड भी कह सकते हो मिक्ष्ट गिलांड का मतलब होता है मिस्रत गिलांथी काफियार पूछते हैं मिस्रत गिलांथी किसे कहते हैं तो पैंक्रियास गिलांड को कहते है नहीं मलब मिक्ष्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट् क्रियास गिलांट होती है यह पेट के ठीक नीचे इस्तित होती है और एक परकार से इसमें तेके चार परकार की सेलें होती है बीटा सेलें एलफा सेलें और गामा सेलें एप सेलें यह प्रिजेंट होती है तो बीटा सेलें यह इंपोर्टेंट होती है जिनके तो इंसुलिन का सीक्रेशन होता है और इंसुलन की कमी से कौन सा रोग हो जाता है डायबिटीज रोग उत्पन हो जाता है डायबिटीज मेलेटिस डिसीज उत्पन हो जाती है इंसुलन की कमी से तो आज के लिए इतना यह टॉपिक हतम हो गया इसको अच्छे से किलियर करें वीडियो अच्छ